सो हेलो एवरीवन, आज है 6 मार्च और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम Galactico कॉर्पोरेट सर्विसेज लिमिटेड के बारे में, जो फिलहाल 4.45 के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसमें आज की देखा जाए तो करीब एक से डेढ़ परसेंट गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक लगातार ही गिरते हुए देखने को मिल रहा है। अगर आप देखेंगे तो छह महीने में करीब करीब स्टॉक अठारह से उन्नीस परसेंट गिर चुका है। वहीं अगर आप साल भर में देखेंगे स्टॉक बासठ परसेंट से तिरसठ परसेंट गिर चुका है, जो कि कम नहीं होता है। वहीं अगर आप पाँच साल में देखेंगे तो करीब स्टॉक ने अच्छा खासा अस्सी रुपए का हाई बनाया था, वहां से एक अच्छा खासा करेक्शन आ चुका है। जब इसमें एक अच्छी तेजी देखने को मिल रही थी तब भी मैं आपको कहता स्टॉक से आपको दूर रहना है, क्योंकि इसके फंडामेंटल उतने स्ट्रॉन्ग नहीं है। और जब इसमें गिरावट आई तब भी मैं आपको बस यही कह रहा था, इसको एवरेज भी नहीं करना है। फिर जो स्टॉक लगातार गिरता रहा, पिछली वीडियो में मैंने आपको कहा था स्टॉक आपको बाई करना है। क्यों बाई करना है मैंने पूरा रीजन उस वीडियो में बताया था। जिन्होंने वीडियो देखी है बहुत ही सही है, जिन्होंने नहीं देखी है उनको मैं आज की इस वीडियो में भी बता दूंगा, क्योंकि स्टॉक का फंडामेंटल बहुत ही ज़्यादा खराब है और अभी भी खराब है, पर आपको अभी बाई करना है, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं तो आपको यहाँ इसमें अच्छा खासा रिटर्न बनते हुए देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले अगर मैं दिखा दूं आपको, उसका मार्केट कैप 66.3 करोड़ का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही कम है और बहुत ही ज़्यादा खराब है, बहुत ही ज़्यादा रिस्क है इसका। मार्केट देखें तो बहुत ही कम है। स्टॉक भी 7.50 का है, तो एक तरह से घिसा पिटा, एक तरह से स्टॉक अंडर वैल्यूड है। वहीं बुक वैल्यू इसका टू का देखने को मिल रहा है, जो कि उतना सही नहीं है। पर वहीं अगर आप इसका सेल्स देखेंगे जून 2020 में 5.94 था, जो कि फिलहाल दिसंबर 2023 में अभी देखें तो 5.44 हो चुका था। यहाँ कंपनी का अच्छा खासा सेल्स डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही खराब बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखते हैं 0.92 था, जो कि फिलहाल 0.90 हो चुका है। तो इसी वजह से इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटते हुए देखने को मिल रहा है। पर मैं आपको बताऊं तो देख सकते हैं, अगर आप देखेंगे छह महीने के अंदर तो स्टॉक करीब करीब अपने ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से अच्छा खासा आपको अप मूव दिखा सकता है, आराम से छह रुपये तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, तो वहाँ आपको होल्ड करना है स्टॉक आराम से आपको 10 से 20 रुपए तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, देख लीजिएगा, आपको आराम से जाते हुए देखने को मिल सकता है। और अगर आप इसका देखें शेयर होल्डर पैटर्न, तो शेयर होल्डर पैटर्न उतना अच्छा नहीं है। प्रमोटर होल्डिंग 71.10 थी मार्च 2021 में, जो कि फिलहाल दिसंबर 2023 में 42.29 हो चुकी है। तो यहाँ प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही खराब बात है। मुझे बताने की इतनी जरूरत नहीं है, आप सीधा समझ सकते हैं प्रमोटर अपनी होल्डिंग डिक्रीज कर रहे हैं तो कंपनी का फ्यूचर क्या है क्या नहीं है। वहीं पब्लिक की देखिए तो 28.90 थी, जो कि फिलहाल 57.70 होते हुए देखने को मिल रही है। तो पब्लिक यहाँ इसमें लगातार फंसते हुए देखने को मिल रहे हैं। और एफ I D I की होल्डिंग देखें तो कोई होल्डिंग देखने को नहीं मिल रही है, जो कि बहुत ही खराब बात है। मैंने आपको पहले ही कहा था कि इसके फंडामेंटल उतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, चार्ट पैटर्न इसका उतना ज़्यादा रिस्की भी देखने को मिल रहा है। वहीं पर आप देखेंगे तो अपना ऑल टाइम हाइक से एक अच्छा खासे प्राइस पे देखने को मिल रहा है। अगर आप पाँच साल में देखेंगे तो इसमें two eighty six percent return अभी भी देखने को मिल रहा है। साल भर में देखेंगे तो सिक्सटी टू परसेंट स्टॉक गिर चुका हो, आराम से आपको स्टॉक वापिस से फिफ्टी परसेंट तक का रिटर्न दे सकता है। यहाँ से स्टॉक आराम से आठ रुपये तक जाते हुए देखने को मिल सकता है।
तो थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो, जितना पैसा खोने को तैयार है उतना ही लगाइएगा और इसको बाई करना आपको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाई करनी है। लाइक मैंने तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लिया, अगर आप भी बाई करने की सोच रहे हैं तो थोड़ी क्वांटिटी आज बाई करिए। मान लीजिए आपको हज़ार क्वांटिटी बाई करनी है तो आज आप सौ बाई करिए, कल गिरता और तो कल और सौ बाई करिए, परसों और गिरता तो परसों और सौ बाई करिए, इस जगह बाई करते रहिए जिससे आपकी बाइंग प्राइस कम से कम हो जाएगी, स्टॉक गिरेगा भी तो। बाकी बस मैं आपको यही कहना चाहता हूँ, अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से बाई करने की सोचें तो फिलहाल आप इस स्टॉक से दूर रहिए, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा रिस्क है। अगर आप देखेंगे अभी तो मार्केट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, पर ये स्टॉक अपने ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ आपको बहुत ही ऐसे अच्छे स्टॉक है जो अच्छे प्राइस पे देखने को मिल सकते हैं। यहाँ निफ्टी में एक अच्छा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है आपको, लाइक एसबीआई कार्ड हो गया, जुबिलेंट फूड हो गया, एमटार टेक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, धनलक्ष्मी हो गया, डीसीबी हो गया, आईडीएफसी हो गया, अशोक लीलैंड हो गया, ऐसे बहुत सारे अच्छे स्टॉक है जो कि अभी अंडर वैल्यूड है। आप उनकी तरफ जा सकते हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से बाई करने की सोच रहे हैं तो 2024 में आपको अच्छा खासा रिटर्न बना के दे सकते हैं। और अगर आप किसी शेयर के अंदर फंसे तो आप मुझे comment कर सकते हैं, पूरी कोशिश करूंगा उस पर वीडियो बनाने की। वीडियो नहीं बना पाऊंगा तो आप comment का रिप्लाई जरूर से दे दूंगा। और अगर आप किसी शेयर को बाई करने की भी सोचे तो भी मुझे comment कर सकते हैं। सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।